सबसे पहले मैं यहाँ पर उपस्तित हमारे सभी गाजीपूर के आदेनी बुजोर माताएं बहनें नौजवान साती किसान भाई आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद और आवहार प्रिकट करना चाहता हूँ मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ पिधायक वीरें ज्याज़जी को यहोंने अपने पिताजी के इस कारकम में हम सब को बुलाया है बिधायक वीरें ज्याज़जी ने यहाँ पर जितने भी मंच पर बैठे हैं समाज़वादी पार्टी के राश्ची उपाद धेक्ष बर्राम यादब जी से लेकर के पूर मंत्री उप्रकास जी और बड़ी संख्या में हमारी पार्टी के सभी नेता मौजूद हैं यहाँ पर ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने जीवन भर कैलास यादब जी के साथ काम किया होगा यहाँ मंच पर बैठे लोगोड हैं जो जमीन पर भी साथ रए सदन में भी साथ रए और रान्यतिक लड़ाईयों में आंदोलोंों में भी वो साथ रए हैं मैं इस कारकम में जहां पर उनकी प्रतिमा का नावरण करने में आया हूँ इस कारकम में शामिल होने के लिए मैं एक एक नौजबान का एक एक माता बेहनों का यहां पर जितने भी बुज़र्ग बैठे हैं मैं उस सब का धनिवाद और आभार पिकट करना चाहता हूँ वैसे तो हम और आप सब लोग जब वो हमारे बीश नहीं रहे तो हम सब लोग उनके परिवार से मिले हैं जगे जगे अपनी तरीके से हम लोग उन्होंने याद किया है सदान जली देने भी हम लोग पहुँचे हैं हम और आप मेंसे बहुत सारे ऐसे लोग हैं उनके ना रहने पे जो परिवारिक कारकम होते हैं जो हमारे परंप्राओं से जड़े कारकम हैं उन्हें भी हम और आप लोग शामिल हुए हैं ये जीवन का सबसे बड़ा सत्य है और हम आप मेंसे जितने लोग हैं समय समय पे हम लोगों ने चीज़ें जानी हैं समझी हैं और पढ़ी हैं कि जो इस धर्टी पर आता है उसको जाना होता है जो इस धर्टी पर जनम लेगा उसे एक ने एक दिन हमें आपको छोड़ करके जाना है हम आप लोग जितने लोग हैं ये सबसे बड़ा कड़वा सच है कि हम लोग जनम लेकर के और एक ने एक दिन जाएंगे कहलाज जी ने अपने जीवन में बहुत सारे लोग के सुभ दुक में रहे होंगे समय समय पे आपने उसे अपनी जो भी समय से रही होगी कभी ने कभी कहा होगा जो अपने इस सबसे बहुत कर सकते रहे होगी उनूंने मदद कियोगी शंगर्स करकर के जमीन से जहां वो खुद आगे बढ़े उन्होंने अपने साथियों को भी आगे बढ़ाया बिढान सवा से लेकर के मंत्री पद तक पहुँचे जो कुछ उन्होंने जोड़ा बनाया वो समाज के लिए बनाया मुझे खुशी है कि जब हम लोग मिले थे एक बार पहले भी सिधान जी के लिए लेकिन आज जब हम लोग याद कर रहे हैं उनको तो वो जहां भी होंगे जहां भी इससे भी देख रहे होंगे जरूर हमें और आप सब लोगों को आशिवाद दे रहे होंगे हम लोगों ने बहुतों को खोया है यहां पर मंच पे बैठे लोग कोई ऐसा नहीं है जिसने हमने परिवार के किसे किसे सदस को कभी ने तुम खोया है सामने बैठे लोग हैं आप भी अगर याद करते होंगे तो हम लोगों ने बहुतों खोया है जब मैं मुख्यमंदी था मुझे याद है एक जिन सूचना मिली कि दादा नहीं है रामकन दादा जी नहीं रहे यहां के वो गांदी थे और जब मैं पहली बार उनसे मिला था और जब आखरी बार मिला उनका केवल चिंतन वही था समाजवादी वो भी हमें छोड़के चले गए केलाज जी छोड़के चले गए बहुत सारे हमारे नेता हैं हमने आपने उन्हें जाते वे खोते वे देखा है अभी कुछ दिन पहले जब नेता जी हमारे बीच नहीं रहे और जिस समय वो बीमार थे अस्पताल में थे बहुत सारे लोग मिले आकर के बहुत से लोगों ने नजाने कितने तरीके से दौएं की पूजा पाट किया हम लोग उनके साथ थे बहतर से बहतर इलाज अच्छी से अच्छी दवाईयां जो कुछ कर सकते थे सब कुछ किया लेकिन वो हमें छूड़ करके चले गए लेकिन मैं आज ये कह सकता हूँ जब हम रामकर दादा जी को याद कर रहे है इस जगे जहां पर प्रतिमा लगे किराज जी की उन्हें याद कर रहे हैं नेता जी को याद कर रहे है जो कुछ विकास दिया वो अलग चीज़ है हमारे दुख मुक सुख में वो साम मिल रहे वो अलग बात है लेकिन मैं यह कह सकता हूँ कि सबसे बड़ी विरासत में अगर कोई चीज़ हमें आपको सब को मिली है तो यह समाजबादी आंदोलन जो सब लोग मिल करके हम लोगो देखे गए है और जब कभी भी हम लोग याद करते होंगे उन्हें वो जहां भी होंगे जिस जग़े भी रहते होंगे हमें नहीं पता कि आदमी के जाने के बाद इन्सान के जाने के बाद वो कहां चला जाता है अलग्स तरह के लोग जो धर्म से जुड़े हैं परंपराओं से जुड़े हैं उनके अपने तरीके हैं लेकिन हम यह मानते हैं जहां भी होंगे वो हम लोगों को समाजवादियों को कई न कई आशी वाद दे रहे होंगे और जो समाजवादी आंदूलन वो लेकर किया है उसकी जिम्मधारी हमारी आपकी बनती है इस आंदूलन को और आगे ले जाने का काम करना है हम आप जो आज बने खड़े दिखाई दे रहे हैं अगर वीरेंद आज विधायक हैं तो ये अपनी पिताजी का ही अंस है पिताजी हैं जो इन्हें सब कुछ देखे गए हैं हम मेंसे बहुत सारे लोग हैं जो अपनी महनत से आगे बढ़े हैं ऐसे भी हमारे साथ हैं जो लोग अपने आने वाली पिड़ी को देखर के जा रहे हैं हाँ जो हमें लाल तो भी मिली है और अगर काली सत्री पहन करके रादनीद कर रहे हैं मैं इस मौके पर कह सकता हूँ नेता जी नहीं हम लोगों को दिया और नीता जी की वज़े से हम लोग यहां पास पड़े हैं इसलिए अगर उनके जीवन के बारे में हम लोग याद करेंगे नजाने कितने स्मरण हैं नजाने कितनी चीज़े हैं लेकिन मैं कह सकता हूँ मैं बहुत कम समय के ले रहा जब मैं सरकार में था कहलाजी मंत्री थे जो कोई भी बात वो लेकर के आते थे फैसा लेकर के हम तक आते थे हमने कभी भी उनके फैसले पर कोई बात नहीं रखी होगी जो उन्होंने का भई हमने स्विकार कर लिया वो पंचायती राजमंत्री भी बने सर्वे करना कौन से आरशन होगा क्या होगा यहाँ पर हमारे बनिश्ट नेतादरी बल्लाय म्यादर जी भी बैठे है वो जानते होंगे कितना मुश्किल काम होता है कौन सी जगे को क्या बना दें क्या रशन हो जाए किस वार्ड को कैसे बना दें यह जमीनी राजनी वही जानता है जो जमीन पर रहता है और मैं समझा हूँ कहला जी जब थे तो उन्होंने उत्तव देज में वो भूमी का निवाई कि कहीं भी किसी तरह का कोई बर्शन नहीं लगा पाया बहुत सारे उन्होंने काम किये होंगे सडकें, पूल या और जगें हम लोगों से मदद देते रहोंगे लेकिन आज मैं देख सकता हूँ मैदान भरा दिखाई दे रहा है लोग सडकों पे हैं और कई हमारे साथी तो 11 बजे ही चलती होंगे घर से और पहले चलती होंगे अब तो शाम हो गई ये बहुत दूर से आए हैं ये बता रहे हैं 9 बजे ही चलती होंगे तो सोचो जो 9 बजे चला वो आज अभी कितना समय हो गया सोचिए लेकिन ये गाजीपुर की एतिहासिक धर्ती है ये समाजवादी धर्ती है ये वीरों की धर्ती है ये वो धर्ती है जिसने फौज में लड़ने के जजवा दिया है इस धर्ती से पैदा हुए लोग इतिहास बनाने का काम करते हैं हम चाहे उस्मान जी को याद कर ले है या पाकिस्तान के छक्के छुड़ाने वाले हमीज को याद कर ले है भी रखो हमीज ए धर्टी वो है और नीता जी के आभान पर समाजवादियों के आभान पर यहां के लोगों ने हमीसा इतिहास बनाने का काम किया है इस बार तो हो है हलागि ये गाजीपुर्ण ने पहली बार नहीं कई बार पहले भी इतिहास बना चुके हैं लोग बताते हैं कि चरन सिंग जी के जमाने में जब दूसरे दल का पूरा रुत्वा होता था तब भी यहां पर लोग चरन सिंग जी के कहने पर एक एक बोट डाल करके समाजवादी आंदोलन या किसानों की लड़ाई लड़ने वाले के पक्षवी बोट डाल दो जब मैं यहां पर सभाओं में आया था चुनाओं की सभाओं में मैं जब यहां यहां आया था यहां पर लोग सुनना नहीं चाहते थी वो इंतजार कर रहे थी कि बोट कप डालने का मौका मिलेगा मंच रहा होगा मंच से दूरी ख़तम कर दी थी आगे नाजवानों ने मुझे याद है और केवल गाजीपुर में नहीं उस चुनाओं में मैंने गाजीपुर से लेकर के आखरी आपके शामली से लेकर के उन इलाकों में भी देखा था कि अगर कहीं चुनाओी सवास समाजवादियों की थी तो बल्ली और जनता का कोई हिसाब किताब नहीं था कोई रोख भी पाया आज रिजल्ट कुछ भी आगया हो किसी की भी सरकार बन गई हो किसी की भी सरकार बन गई हो लेकिन जनता जनता की सरकार तो केवल समाजवादी बना सकते हैं दूसरे लोग नि बना सकते हैं जनता के बीच अगर आज भी कोई याद कर रहा है तो वो समाजवादी लोगों की सरकार याद कर रहे हैं ये सरकार तो कुछ है ये नहीं सरकार क्या है ये सरकार सोचो आप ये कुछ सरकार है अभी दिल्ली की सरकार ने एक फैसला लिया है हाला कि चौदे तारीख जो फरवरी के होती है बड़ी अलग तारीख है इसको मैं पीडी की दूरियां मानू क्योंकि हमारे बुज़र पूशेंगी है मैं क्यों चौदे तारीख की बात कर रहा हूँ ये जो चौदे तारीख को भारती जन्ता पार्टी ने एक नए तरह का फैसला लिया है हाला कि दिल्ली वालों ने लिया है लखनों वाले पता नहीं मनाएंगे कर नहीं मनाएंगे फैसला दिल्ली से हुआ है पत्गार साथी जो चिठ्थी निकली वो सहीं की नकली है जब मैंने उसको पढ़ा पहली बार कि भारती जन्ता पार्टी के लोग 14 फरवरी को कोई हग दिवस मनाना चाहते हैं अब मुझे नहीं पता ये अंग्रेजी का शब्द है कि हिंदी का शब्द है अगर ये अंग्रेजी का शब्द है तो इसका मतलब कुछ और है अगर कोई कंफ्यूज हो जाएगा हिंदी के लेकर के तो इसका पूरा का पूरा गुर्गोवर हो जाएगा कैसे लोग है बताओ ये जो मुबाइल चलाने वाले तो समझ रहे होंगे ये पता नहीं ये पता नहीं कौन से प्रेम में कहां उल्जे हुए बीजेपी के लोग इन्हें मित्रता भी करनी नहीं आती इन बीजेपी के लोगों को मित्रता भी करनी नहीं आती और कभी-कभी हम और आप लोग अगर डॉक्टर साही आपको दिखाने जाएं और डॉक्टर हमारा आपका बलड टेश कर लेêtes और कोई जानकारी करें तो कभी-कभी कहते हैं कि आप में इस बिटामिन की कमी है अगर मालीजे कोई बिटामिन की कमी है तो डॉक्टर साब आपको उस विटामिन की गोली दे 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 इतने दिन खाईए आप उसके बाद सस्थ हो जाएंगे और हमारे गाओं के लोग ज़रूर जानते होंगे अगर हम आकड़े निकलवाएं पी-एस-सी और सी-एस-सी अस्पताल के क्योंकि जब मैं गुरकपूर का सरकार में एक सिस्टम लगवाया कि आखे का पी-एस-सी और सी-सी में किसलिए लोग आते हैं तो जब जानकारी मिली तो ये जानकारी मिली के लोग अकसर बहुत छोटी-छोटी बीमारी के लेकर के आते हैं और पी-एस-सी और सी-सी में पहुंच करके जो गरीब हैं गाओं वाले बापिस नहीं जाते हैं जब तक उन्हें दवा न मिल जाए तो हम एक विवस्था बनाना चाहते थे इसलिए वहाँ कम्प्यूटर लगा करके जानकारी हासिल कर रहे थे तो अगर वहाँ सबसे जादे लोग आते थे थो लोगों को शिकायत रहती थे कि उन्हें कमजोरी की दवा चाहिए कमजोर है बोलो या बुखार है उन्हें या विटामिन A की कमी है बी की कमी है सी की कमी है लेकिन मैं देख रहा हूँ बारती जनता पार्टी को विटामिन A बहुत मिल ला है इन्हें कमी नहीं है इन पे विटामिन ओवर हो गई है और इसलिए मैं कह रहा हूँ इनका हिसाब किताब देखोगे तो इन्होंने क्या खेल खेला सोचिया एक समय पर एक समय नहीं नहीं वो गलत समय रहे बिटा में नहीं मलब जो द्यूपती है एक समय पर याद होगा आपको इन्होंने पूरा का पूरा पैसा बंद करा दिया और कहा कि नोट बंदी होने के बाद भेष्टा चार खतम हो जाएगा काला धन बापिस आ जाएगा वो याद कीजे वो समाजवादी सरकार थी और उस समय चुनाओं में जहां भी हम लोग जाते थे यही बात कहते थे कि रुपिया बंद होने से रुपिया हमारा काला सफ़ेद नहीं होता है हमारा आपका लेंदेन काला सफ़ेद होता है याद कीजे किस समय की बात है और आज कितने साल हो गए बैंकों में पैसा भर गया बैंकों में पैसा भरता चला गया और इन्होंने नजाने कैसी अर्थ व्वस्था बनाई कि कुछ उद्योगपती नजाने कितनी रफ्तार से आगे बढ़ने लगे और मुझे लगा कि दोजार चौबिस का जब चुना होगा तो बीजेपी कहेगी कि देखो हमारी अर्थ व्वस्था और अर्थ नीती ऐसी है कि भारत का उद्योगपती भी दुनिया में नमबर एक हो सकता है मुझे लगा कि हो सकता है वो उद्योगपती दुनिया का नमबर एक पहुँच जाए क्योंकि नंबर दो तक पहुँचने तक कोई उसे जादा समय नहीं लगा सोचो कहां भारत जो गरीब देश है हमारे अगर आकड़े हम देखें तो जहां पानी पीने का इंतजाम नहीं जहां पर अभी भी पढ़ाई अच्छी नहीं बच्चों को कितावे नहीं मिल पा रही है परियाप्त हम लोग खाना पीना नहीं खा पा रहे भैस्टर चार जहां चरम सीमा पर है बुरुजगारी जहां चरम सीमा पर है महिंगाई का ये आलम है कोई चीज ऐसी नहीं जो सस्ती बची हो विजली महंगी खाद महंगी डियेपी महंगी हर चीज महंगी होती चली जा रही और उसके बाद बता हमारे देश का उद्वपती नमबर दो पर और हमें लगा कि वो नमबर एक पर पहुंच जाएगा और जब नमबर एक पर पहुंच जाएगा तो बीजेपी हो सकती है उसी उद्योपती के नाम पर हम से आप से बोर्ट मांगे और लोग से बक अच्छनाव लड़ी लेकिन सोचो हिसाब किताब कैसा हुआ इस बार जो दो नंबर पे था वो पता नहीं कहां पहुँच गिया कहां पहुँच गिया मुझे तो ये लगता है कि जो साथाट महीने सरकार के बचे कहीं कोई ऐसा हिसाब किताब ना बनाए कि फिर उपर आ जाए सोचिए ये सरकार की कमी है या सरकार का फायदा है कौन सी विटामिन मिल लई है जो ए भागता जा रहा उपर कोई तो होगी बात और क्या खोगला पन था कि किसी की एक रिपोर्ट आने के बाद वो दो नमबर से कहां चला गया ये जो वैलिशन है जो आकड़े हैं आकड़े नीचे उपर हुए हैं लेकिन नजाने कितनों ने रुपया खोया है हम और आप नहीं जानते हैं जिन्नों ने रुपया खोया होगा हम और आप तो अख़वार में केवल कुछ संसाओं का देख रहे हैं जो सरकारी संसाओं है L.I.C. जिसमें हमारा आपका पैसा है कोई परिवार ऐसा नहीं होगा या जानकारी में नहीं हुआ जिसने L.I.C. में कोई नो कोई किस्त ना दी हो L.I.C. हमारा आपका गरीबों का पैसा वो पैसा लगा दिया उसमें स्टेट बैंक आफ हिंडिया का पैसा लग गया और बैंकों का पैसा लग गया हम यह जानना चाहतें बीजेपी के लोगों से जब सरकार इनकी बनी बनी थी किसी अधिकारी ने कोई फैसा लिया और उसने इस बिजली बिभाग के प्रॉट्रेंट फंड का पैसा एक ट्राइवेट कंपनी में लगा दिया डी एच एफल में वो डी एच एफल कंपनी डूब गई इन बीजेपी के लोगों को दिखाना था कि बहुत इमानदार सरकार है उसने उन सबी लोगो जेल भेज दिया अगर उत्त प्रदेश में सरकारी पैसे का इन्वेस्ट्मेंट अगर प्राइवेट कंपनी में हो करके और अगर प्राइवेट कंपनी डूब जाए तो जेल भीजा जाता है तो हम बीजेपी के लोगों से जन न चाहते हैं आज भारत की बैंकों का पैसा और एलाइसी का पैसा डूबा है तो पताओ कौन जेल जाएगा अगर यूपी में जेल जा सकते हैं तो दिल्ली में जेल क्यों नहीं जा रहे हैं वो लोग और याद कीजिए आप यही सरकार के लोग थे जो कहते थे घष्टा चार खतम हो जाएगा कहीं लूट पार्ट नहीं होगी और आप से बहतर कौन जानेगा यह समाजवादियों की देने सो नमबर उसको एक सो बार्ट कर दिया पुलिस को लगा कि हमारा भी रेट पर जाना चाहिए सरकार ने सो से एक सो बार्ट किया हमारी इमानदार पुलिस को लगा कि उनका भी रेट बढ़ गया है ये है सच्चाई के नहीं सच्चाई हमारी आपकी सरकार होती थी अगर कोई एक डीजेपी एक दिन नहीं बना दो दिन नहीं बना तो ये हमारे अखवार के मित्र भाई लोग हमारे अखवार के मित्र भाई लिखते थे कि देखिए कितनी नकाम सरकार है कितने नाकाम मुख्यमंद्री के फैसला नहीं ले पा रहें डी जी पी बनाने का और अगर हमने किसी को अपने डी जी पी बना भी दिया मान लीजिए उसकी काबलित के इसाब से या उसके किसी और काम की बज़े से तो बताओ आरोग क्या लगता था कि ये समाजवादी लोग जात के अधार पर और धर्म के अधार पर फैसला लेते हैं आज बताओ हमारे पत्रकार साथियो जुगार के डी जी पी बैठें के नहीं बैठें अब मुझे ने शब्द है कि सरकारी शब्द क्या होगा उसके लिए जो पर्मनेंट नहो जिसका टक्ति पर नाम नहीं लिखा जा सकता तो बताओ वो जुगार के तो डी जी पी होगा न के वर जुगार का डी जी पी है बोलकि Chief Secretary भी एक बार टम बढ़ता ए दो बार टम बढ़ता है तीन बार टम बढ़ेगा और आपकी सरकार होती थी तो हर एक चीज पर आरो बोल जाते थे तो सोचियों जो बड़े बड़े उद्योगपती बुलाई जा रहे हैं M.O.U. साइन हो रहे हैं हमारे किसान भाईयों नौजमानों धबराना मत ये M.O.U. कुछ नहीं होते हैं और मैं आपको सुजाद देता हूँ और अगर नस्च निकले तो पताना अगर आप अच्छा सूट पहन ले ताई लगा ले और कहीं B.J.P के दफ्तर के बाहर अगर आप निकल गए तो हो सकता है वो आपसे भी M.O.U. करवा ले M.O.U. करने के लिए आपको पैसे की जरूत नहीं है ड्राइ क्लीन करा हुआ सूट और एक बढ़िया टाई लगा के निकलोगे आप अगर B.J.P वालों ने देख लिया तो आपसे भी M.O.U. करा लेंगे हम B.J.P वालों से जानना चाहते हैं और ये जनता जानना चाहती है कम से कम पुर्वान शल्की जो इंतजार कर रही है कि विकास कब होगा क्योंकि मुझे याद है यही पर B.J.P के बड़े निता आये थे और बड़े बड़े भासर दे गए थे कि 2022 तक आये दोगनी हो जाएगी हमारे किसान भाईयों बताओ किसी की आये दोगनी हो गई हो तो बताओ अगर आये दोगनी हो गई हो तो बताओ किसी फसल की आपको उस्साई कीमत मिल गई हो तो बताओ ये जितने बैटे काईना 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 काईन खेत हैं सब है बताओ धान में लूट पहले हुई कर नहीं हुई और अभो रही कर नहीं हो रही बताओ हर फ़सल की तो यह M.O.E.U कर रहे हैं बड़े बड़े उद्योग पतियों से हमें और आपको धुखा देने के लिए पहले नहोंने एक इन्वेस्टर मीट बलाई थी और उस इन्वेस्टर मीट में बला करके पांच लाद करोड के M.O.E.U किये थे नहोंने पांच लाद करोड एक दो करोड नहीं पांच लाद करोड के M.O.E.U किये थे और एकर हम पीशे मुड़कर के देगे हिसाब किताब लगाएं तो अभी जमीन पे कुछ नहीं उतरा एक बार डिफेंस एक्सपो किया इन्होंने दुनिया की बड़ी-बड़ी कंपनिया जो असले बनाती है जो बड़े-बड़े जो फौश को चाहिए हमारे असले आम्स या किसी और तरह की टेक्नोजी चाहिए उसकी बड़ी डिफेंस एक्सपो किया था हलागी गाजीपूर में नहीं का उन्होंने के यहां पर कोई टैंक बनाएंगे या गूला बनाएंगे या मिजाइल बनाएंगे हमारे गरीब बुंदेल खंड की जनता को कहा क्या आप बोर्ट दे दीजिए हम मिजाइल बनादेंगे महां की गरीब जनता ने बोर्ट दे दिया मिजाइल आज तक नहीं बनी हुआ पर मिजाइल नहीं बन पारी हुआ पर क्या सबना दिखाया मिजाइल बनाने का और पीशे मुण करके देखो तो कहीं जमीन पर कुछ नहीं उतरा और अब सुना है कि बीस लाग क्रोड से जादे के M.O.E.U. साइन हो गए और एक M.O.E.U. पकड़ा गया अमरीका की एक कमपनी जिसमें इनिवस्ट्री एक कमरे में भी नहीं चल लगी दी सोचिए उस पर कई हजार क्रोड का M.O.E.U. कर बाए करके आगई यह मंत्री जब वहाँ ठक गए विदेश जाकर M.O.E.U. करके तो प्रदेशों के बड़े बड़े शेहरों में गए M.O.E.U. करने वहाँ भी ठक गए तो फिर जिलों में चले गए हो सकता है गाजीपुर में भी कही नहीं नहीं ने मीटिंग की M.O.E.U. की उत्योगपतियों की गाजीपुर में की ती के नहीं की ती साव जी बता है हमारे विधायक जी बता रहे है के यहां भी M.O.E.U. साइन हुआ अरे आप भी सूटूट पहन के जाते है आपका के M.O.E.U. हो जाता हूँ तो सोचिए कहां अमरीका, कहां इंगलेंड, कहां यूरोप कहां ब्राजील, कहां मेक्सको अगर ब्राजील जाओगे तो 24 गंटे हवाजास से चलना पड़ेगा बताओ, ब्राजील से कोई यहां आएगा बलियाओ गाजीकुन में इंवेस्ट करने है कोई लॉट कानवाल इस तो है नहीं जो यहां पर कोई राच चलना हो अंग्रेजों का वो अलग बात है, कहां से आए और कहां पर उन्हें आखरी वक्त गुजारना पड़ा और कैसे इंवेस्टमेंट आएवाल आएगा अभी मैं बलियाओ के वेपारी बरिवार से मिलके आया हूँ यह नई तरह का वेपार चला रहे है बीजेपी के लोग इनके हाँ बैंकों से नहीं मिला है पैसा कुछ सूथ खोर हैं बीजेपी के पदा नहीं कहां से पैसा लेकर के आते हों वो बाट रहे हैं लोगों को और इतना बाट रहे हैं अगर कोई एक बार ले ले तो वो पापष अपने जीवन में नहीं कर सकता इतना इंट्रेस्ट वसूर लें और उसका परड़ाम यह हुआ एक नंदलाल गुप्ता ने कुछ सूथ कोरों से पैसा ले लिए अपने कारवार के लिए वैपार के लिए वो लोटा नहीं पा रहा था उस सूथ कोरों ने इतना डराया धमकाया के उसे आत्मत्या करनी पड़ गई और सोची आज के समय पर कैसे आत्मत्या की उसने इन नौजवानों ने देखा भी होगा फेस्बुक पे लाइव करकर के आत्मत्या की बताओ इन बीजेपी के लोगो डूप के मर जाना चाहिए जो लोग M.O.E.U. कर रहे हैं जो बड़े-बड़े M.O.E.U. कर रहे हैं और सूथ खोर वैफानियों की जान ले रहे हैं अभी उसके परिवार ने कहा कि बुल्डोजर नहीं चला बुल्डोजर नहीं चला उन पर जो सूथ खोर थे बीजेपी वाले मैंने कहिए यह सरकार का बुल्डोजर नहीं है यह बीजेपी का बुल्डोजर है यह बीजेपी का बुल्डोजर बीजेपी वालों पर नहीं चलता है यह दूसरों पर चलता है बुल्डोजर और यह जो बुल्डोजर की संस्किती लेकर के आए है याद रखें इस सरकार वाले लोग अगर बुल्डोजर यहाँ चला है तो बुल्डोजर बनना बंद नहीं होंगे बुल्डोजर बनने के बनने वाले कारखाने बंद नहीं होने वाले बता हम समाजवादियों के कितने नेताओं को कितना अप्मानित किया हैं नोंने जूटे मुगत्मे लगे हैं उन पे और यहां पर जितने कारकरता नेता होंगे वो महसूस करते होंगे कि इस सक्षार में जूटे मुगत्मे लगते हैं कि अभी आपने देखा होगा कि कुछ दिन पहले कुछ लिखने पर एफायर हो गई एक कारकरता पर हमें पुलिस हैड़कॉर्ट जाना पड़ा वही पुलिस हैड़कॉर्टर जो समाजवादियों ने बनाया दुनिया में अगर पुलिस हैड़कॉर्टर देखेंगे आप तो आपके भी पुलिस के लिए सबसे बैतीन पुलिस हैड़कॉर्टर बनवाया वहाँ जाना पड़ा क्योंकि कुछ लिख दिया तो उसमें जगणा हो गया बीजेपी वाले कुछ भी लिख सकते हैं उनके पर कारवाई नहीं होगी एफायर नहीं होगी अगर समाजवादियों लिख देंगे तो एफायर हो जाएगी और जात के अधार पर भीदवाब करते हैं ये लोग धरम के अधार पर भीदवाब करते हैं ये जात के अधार पर धरम के अधार पर भीदवाब करते हैं ये जात के अधार पर भीदवाब करें लेकिन भारती जंता पार्टी की लोग और इनके सरकार में बैठे लोग लगातार इसी तरह का भीज़वाब कर रहें अभी कुछ सवाल खड़े हो गए कहीं से सवाल ऐसा खड़ा हुआ जिसका जवाब बीजेपी के पास नहीं है इसलिए मैंने कहा कि हम जनता के सामने नहीं सवाल करेंगे बीजेपी से हम सदन में जाकर के पूछेंगे उनसे क्योंकि जो हमारे मुखिमंत्री हैं केवल समिधान की सबतनी लेकर के बैठे हैं वो किसी मठ से भी आये हैं और मठ पर तो इसलिए आगए क्योंकि उनके परिवार के लोग पहले मठ में थे अगर उनके परिवार के लोग मठ में नहीं होते तो शायद मठ पर नहीं पहुँच पाते उन्हें हमारा और आपका परिवार बाद तो दिखता है लेकिन उन्हें अपना परिवाद बाद नहीं दिखाई देता है उन्हें अपना परिवाद बाद नहीं दिखाई दे रहा है और इनके जो फैसले हैं इनकी आप कल्पना नहीं कर सकते यही पुर्वाणचल के लिए कहते थे एक्सप्रेजवे के लिए कहिए भष्टा चारवाला पुर्मान चाल एक्सप्रेस वे है याद है के नहीं याद है इस हाईवे को कहते थे ये समाजबादियों ने इसमें लूट की है अरे कभी लूट देखनी हो तो बुंदेल खंड एक्सप्रेस वे की देख लेना क्या लूट हुई है वहाँ पर प्रदान मंतीजी ने उद्गाटन किया इंदेव ने बारिश कर दी गड़े गड़े हो गया है पूरा एक्सप्रेस वे बह गया बुंदेल खंड का एक्सप्रेस वे इसकी जो कीमत है उससे ज़्यादा कीमत लगा दी हुआ पर हमें दुख है इस बात का अभी मैं जाते हुए देखता हुआ गया और आते हुए देखता हुआ हूँ हमारे पुर्वांचल एक्सप्रेस वे पर कोई ज़्यादा ट्रैफिक नहीं दिखाई दे रहा गाड़ियां नहीं चल पा रही है और उतने भी लोग नहीं चल पा रहे है जितने समाजवाली लोग रटके समय चल लिये थे उसमें मुझे याद है जब हम लोगों ने शुरुआत की थी इसी हैदरिया पखनपुरा के पास जहां पर यह हाईवे खतम हो जाता है बताओ अगर एक इंच भी बीजे पी ने आगे बढ़ाया हो तो बतादो आप अगर एक इंच बढ़ाओ तो बताओ आप उसके आगे मैंने उस समय जिलादिकारी से पूछा एक दिन के बताओ यह हैदरिया पखनपुरा से आगे जा रहा है के नी जा रहा है एक्सप्रेट वे बोने हमें पता ही नहीं सरकार को सोची ने रही और यह इसलिए मैंने छोड़ दिया था मैंने कई बार प्रेस में का सदन में का और मैं आज फिर कहता हूँ मैंने इसलिए छोड़ दिया था क्योंकि यह N.O.C. नहीं देते हमें अगर हम इस सड़क को और आगे बढ़ा करके ले जाते है तो N.H.I. का यह कानून है कि 10-15 किलोमीटर के अंदर कोई टोल सड़क नहीं बन सकती इसलिए मैं जानता था कि यह N.O.C. नहीं देंगे और अगर N.O.C. नहीं देते तो शायद यह एक्सप्रेस बें नहीं बन पाता इसलिए मैंने 15-20 किलोमीटर छोड़ दिया आगे नहीं जोड़ा जा करके और उसके कारण यह सड़क बन करके तयार हो गई और यह सड़क इसलिए बना रहे थे यह केबल चलने के लिए नहीं थी शहर को जोड़ने के लिए नहीं थी इसके आसपास हम मंडी बनाना चाहते थे आप हमारा गोश्णा पत उठा करके देखिए इसके आसपास मंडी बन रही थी और इसके आसपास हम अपने नौजमानों के लिए ट्रेनिंग इस्टिटूट बनाते एक साल की ट्रेनिंग पाते और कहीन की उन्हें रोजगारे नौक भी मिल जाती हमारा अधूरा सपना वही रह गया हम लोग नहीं बना पाए लेकिं तुर भाग ये देखो जने सरकार में मौका मिल गया एक बार नहीं दूसरी बार वो नहीं बना रहे हैं उस सड़क को आगे नहीं ले जा रहे हैं आगे नहीं ले जा रहे हैं और मैं आज इस मन से खड़ा होकर कह सकता हूँ अगर समाजवादियों ने वो सड़क न बनाई होती ऐसी तो शायद देश के प्रधान मंतरी उस सड़क पर कभी अपना हवाईजाद नहीं उतार सकते थे अगर किसी कारण उनका हवाईजाद उता है तो वो समाजवादियों की देने और समाजवादियों की सोच है इसी वज़े से हवायाज सड़क पर उतर गया था ये सड़क केवाल जोड़ ले के लिए नहीं थी अपने गरीब किसानों को खुशाली के लिए थी और किसी ने सड़क नहीं मांगी थी इस सड़क को हम लोग सबसे बह्तुरीन बना रहे थे हमारे बाबा मुख्यमंद्री इसका डिवाइडर छुटा कर दिये ये डिवाइडर दस मीटर बारा मीटर होना था ये डिवाइडर कम कर दिया और बीजेपी का सबसे प्रिया काम सौचाले बनाना वाला हलागी यहाँ तो सब जगे नाम लिख दिया लेकिन इसके आगे चुड़ने वाली जो सड़के आगरा लखनू एक्सपेस ले आप देख लो ये उद्गाटन किया था हमारे मंतरी लोग बैठे हैं उस समय ये लोग मंतरी थे उद्गाटन जब हुआ तो अब आप लखनू से लेकर के आगरा देख लो कहीं आपका नाम नहीं दिखाई दे रहे ना नेता जी का नाम है हम लोगों ने उद्गाटन करके नाम नहीं लिखा नाम नहीं लिखा हम लोगों ने लेकिन बीजेपी की सरकार आई तो जहां सोचाले के लिए उतरते हुआ भी जैपीन अपने नाम दिख लिए ये सड़क बन जाती, मंडिया बन जाती, ट्रेनिंग स्टूर्ड बन जाती तो हमारे लोगों को कुछ आगे बढ़ने का मौका मिल जाता है पताओ ये अगनी वीर जैजी विवस्था हम नौजवान साथियों आपसे कह करके जा रहे है ये अगनी वीर वाली विवस्था हमारे देश की सीमा की रच्छा नहीं कर सकती मैंने उस समय भी का और फिर कहता हूँ मैं ये आदी अधूरी नौकरी हमारे नौजवानों का मौनुबर नहीं बढ़ा सकती ये आदी अधूरी नौकरी चार साल जाएए आउट सोर्स की तरह आप जा हूँ आपर जब तक ये बंदूग चलाना सीखेंगे तब तक ये घर वापिस आ जाएंगे आजकर जो मशीने जो टैंक हैं आप पैसे कुछ लोग रिटायर होकर के आये होंगे फौस से एक टैंक को चलाने में आठ साल दस साल लगते हैं दस साल में सीख पाता है टैंक चलाना कई मशीने आगे ही टेक्नोजी है उनको सीखने में टाइम लगता है आज मॉडरन हो रही है फौच और ये बताओं ऐसी नौकरी भर्धी कर दे रहे हैं? हम लोग कभी इसको स्विकाज न कर सकते हैं हो सकता है आज हमारी ताकत नहीं है आज हमारे संसन नहीं जाता है अगर कल संसन होंगे या कभी मो Entertainment मेलेगा तो ये आदी अधुरी नौकरी अगनी वीर जैसी नहीं चलेगी परमनेट नौकरी होंगी क्योंकि हमारा नौजमान बढ़ती पहन करके इस देश की रख्षा करना चाहता है ये जो हमारे पड़ोसी देश है हमारे जो पड़ोसी देश है कोई बाद नहीं आने तो कोई बाद नहीं जो पड़ोसी देश है कोई बाद नहीं कोई बाद नहीं कोई बाद नहीं कोई बाद नहीं हमारा जो पडोसी देश हैं उनसे खत्रा बहुत बड़ा है मामूली खत्रा नहीं है ये सरकार स्विकार नहीं कर पा रही है आज को आज तो चीन का खत्रा है पहले लुहिया जी ने कहा लुहिया जी कहते थ पाकिस्तान से ज़्यादा हमें खत्रा चीन से है वही नेता जी कहते थे अगर आपको याद हो बाद ने मिला देना इसको मिला देना वही आपको याद होगा आपको याद होगा कि डाक्टर रामनुर उयाज कहते थे ये चीन से हमें बड़ा खत्रा है नेताजी ने भी यही का हमें चीन से खत्रा है आज अगर आप देख रहे होगे जहां पर सीमाएं है हमारी सीमाओं पर कबजा कर रहा है और चीन एक तरह से नहीं हमला कर रहा है सीमाओं पर तो करी रहा है हमें हमारे पर हमला दूसरा हमारा बजार कबजा कर लिया सोचो सीमा सुरक्षित नहीं चीन से और हमारा बजार भी कबजा कर लिया उन्होंने बजार भी कबजा कर लिया तो दो तरीके से हमें नुकसान पहुचा रहा है फिर लिए हमें साबदान लेना पड़ेगा और साब्दान इसलिए देना पड़ेगा देश की अगर कोई विवस्था सुधार सकता है समाज को कोई नई दिशा दे सकता है तो वही समाजवादी लोग हैं जो दिशा दे सकते हैं ये जो एक्सप्रेस बें बने हैं मुझे खुशी है इस बात की आपका दिल्ली से चल करके ये एक्सप्रेस जो बन करके आया है इसी की नकल बीजेपी के लोग कर रहे हैं जो नए उनके एक्सप्रेस बन रहे हैं इसी डिजाइन की नकल कर रहे हैं इसी एक्सप्रेस बे की जो डिजाइन है वो इसी की नकल कर रहे है और हम समाजवादियों नजाने कितना काम करके दिखाया इसलिए हम इस मौके पर जहां पर अपने नेता केलाश जी को याद कर रहे हैं केलाश शादब जी को जहां हमारे बहुत सारे नेता जिनको हमने खोया है चाहे वो राम करन दादा जी हो नेता जी रहे इन लोगों ने हम लोगों को बहुत आगे का बढ़ने का रास्ता दिया हम लोगों एक ऐसा रास्ता दिखाया हम लोगों जिस रास्ते से हमारा किसान और गौंग रहने वाला खुशाल होगा और हमारा बुंदर भाई खुशाल होगा नहीं क्योंनी कुण नहीं साफर रही है अगर कुछ कारोगार, रहो हो दुनिया में आगे बढ़ते चले जा रहे हैं तो हमारे बुन-गर कहातु क्यों भुम भुम चीजे आ रही हमारा नौजमान क्यों खाली हाठ है? हगर 20 लाओ कोरोड के M.O.E. क्यों लखनों में हो रहे हैं अगर यहां के मंत्री विरेज गए घुम घुम कर गए देश और वो एमोईों करकर के पैसा लगवाना चाहते हैं तो हमारा नौजमान भी रुजगार क्यों है हम उसके हाथ में काम क्यों नहीं है यह लड़ाई बहुत बड़ी है क्योंकि उन्हे गउँ दिहाद और गरीब से कोई परवा नहीं है अगर गउँ की तरफ उन्हें परवा होती तो हमारे किसानों की पैदावार की सई कीमत मिल लई होती हमारे नौजमान जो गउँ में भाग रहे हैं दोड़ रहें मेहनत कर रहे हैं उनको ऐसी टेमपरिरी नौकरी नहीं दे देते पहमने नौकरियां देते इनको और जहां तक सवाल हमारी गिंति का है ये कई लोग बार हम लोगों पर आरोब लगाते हैं किसी का हग शीन लेते हैं मैं आपसे कहना चाहता हूं ये समाजवादी पार्टी का अंदोलन जाती जन्रना का और तेजी से बढ़ेगा और हम हम लोग गौण गौँँ जाएंगे अपने लोगों को सम्ठाएंगे क्योंकि जब सब की किम्ति हो सकती है तो हमारी आपकी किम्ति क्यों न हो और फिर हमें आर fasten में भीदवाब हम लोगों के सार्थ अब आदी में हम ज्यादा गिंती में हैं नहीं हम कहीं अगर चीजें बदल सकती है बड़े बड़े फैसले अगर सरकार कहती है कि हमने इतनी सालमा लेकर दिखा दिये अगर उन्होंने कुछ फैसले लेकर के दिखाएं है याद कीजिये हमने हर सवा में कई बार कहा कि समाज़वादियों का मौका मिल जाएगा तो तीन महीने के अंदर जाती जनगरना करके दिखा देंगे हम सरकार में नहीं आए लेकिन देखो आपके पुरोज में बिहार में जाती जड़ना सुरू हो गई के नहीं हो गई अगर बिहार कर सकता है जाती जड़ना तो यूपी तो बहुत आगे है समाजवादी होते तो आज जाती जड़ना उत्तपदेज में हो रही होती कोई रोख नहीं सकता था सरकारी नौक्रियां कहता हम सब बेज़ दे रहे हैं सब कुछ बेज़ दे रहे हैं अभी एक मुख्यमंत्री जी के साथ हम लोग कारकब में गए थे ते लंगा न वहाँ के मुख्यमंत्री किसी आर सामने हम सब को बनाया था वह सबाँ में एक मुख्यमंत्री ने बड़ी अच्छी बात कही उन्होंने कहा कि ये रेल, ट्रेन, एल आईसी, सरकारी संसान सब बेच रहे हैं एक-एक करके बेज़ दिया, पानी का जहाज पोर्ट बेज़ दिया, रेलवे बेज़ दिया हवाईजाज बेज़ दिये, हवाईजाज के अड़े बेज़ दिये, एल आईसी बेज़ दिये, बैंक बेज़ दिये लेकिन एक चीज़ खरी लिए इनोंने, मीडिया सब बेज़ दिया लेकिन एक चीज़ पर कबज़ा कर लिया है इनोंने बिदाई बजट है इसके बजट नीद ला पाएंगी ये लोग बिदाई बजट है और मित्र को बचाने में लगे हुए हैं मित्र लोग और सच्चाई भी यही है कि मित्र की पैचान बुरे वक्त में होती है अगर मित्र डूबा है तो हम लोग देखेंगे मित्र बचा पा रहे के नहीं बचा पा रहे ये बात तो समझ गयोगे ना और कुछ लोगों की बात नहीं मानना कुछ लोगों कभी इधर होंगे तो कभी इधर होंगे उनकी बात मत मानना और उनकी बात आदी अदूरी है मैंने याद होगा जब मैं आया था चुनाव में तब भी मैंने गाना पूरा करके दिखाया था एक कोई थे वो कहते थे कि चल सन्यासी मंदर में का आप आप चल सन्यासी मंदर में हम लोग इतना ही सोच के उनको समझ लिये कि जड़े बड़ी अच्छा गाना है लेकिन कभी इसकी दूसरी लाइन समझ लेना पड़ लेना क्या लाइन है दूसरी इसकी का चल सन्यासी मंदर में तुमारा कुछ हमारा कुछ बज़ेगा दोनों का क्योंकि हम गाने में तेज नहीं उतना गानावाना नहीं कह सकते लेकिं सुनाए दूसरी लाइन यहे हिए कि कंगना बजए हगा सहय हूँ बता हूँ रात में कंगना बज़ा रहे हैं दूसरी दां में जाकर कि इस जो नाम बदलने वावälे हैं हमें खुशी है कि हमारे मन्च पर भी ओम परगास जी है इन नाम बदलने वाले अगर हैं तो ओम प्रकास नामी रख दो इस जिले का इसे नाम बदलने वाले प्रसाफ दे रहे हैं तो ओम प्रकास नामी रख दो तो कम से कम हमारे पास वह एक नाम इसे इनके चक्कर में मत पढ़ो ये गरीबों को धोगा देने वाले लोग हैं ये पॉलिटिक्स में बिजनस्मेन हो गए हैं बिजनस्मेन ये राज़नीत को बिजनस समझ रहे हैं हम समाजवादी लोगों ने भरोसा किया है और जो कुछ कर सकते थे त्याग गड़बंदन बनाने में हम लोगों ने त्याग करकर करी गड़बंदन बनाने का काम किया था लेकिन अब आने वाले समय में समाजवादी पार्टी कहीं गड़बंदन करने नहीं जा रही अपनी अगली ताकत पर साइकल पर सबार हो करके चलेगी और जो साथी साथ हैं उन्हें लेके चलेंगे बस कोई नया गड़वनन नहीं कोई राजनीद में एक्सपेरिमेंट नहीं अब केवल अपने किसान और नौजवानों पे भरोसा करके और बुनकर भाईयों के भरोसा करके अगले चुना में साइकिली साइकिल लड़ने वाली है इनी सब्दों के साथ मैं अपने सभी बुज़रुगों का और किसान भाईयों का बहुत बहुत धनिवाद देता हूँ बहुत बहुत धनिवाद देता हूँ जहां आज हम अपने पार्टी के नेता शुदे केलाश यादब जी को याद कर रहे है वहीं हमें जानकारी और आप समने देखा के गाजीपुर के ही नौजमान कास्माबाद के जो जहाज गिरा था जो जहाज का एक्सिरेंट दुआ तो उसमें जान चली गई थी जो चार बच्चों की जान गई थी यहां से घूमने के निकले थे हम उनके दुख में भी शामिल है इस मौके पर हम शदाजली देते हैं और ये भी भगवान से प्रात्ता करते हैं कि नौजवान बच्चे जिन्होंने को इनके परिवार को इस दुख सहने की सक्ति दे हैं और जो कुछ सहयोग मदद हो सकती हैं परिवारों की करीब परिवारों की हम लोग उनके दुख में खड़े हैं उनके साथ खड़े हैं इनी सब्कों के साथ अपने काजीपूर के सबी लोगों का बहुत बहुत धनिवाद देता हूँ और अपने संचालन कर रहे डॉक्टर रमा संकर राजवर जी का बहुत बहुत धनिवाद क्योंकि जतना हमारी जन्ता बैठी रही इस सुबह से जो सुबह से चल करके आये थे इधर बहुत दिनों बाद मिले हैं हम और आप लोग चुनाओ के बाद मिल पाए हैं इधर धनिवाल लेकिन जो एकस्प्रेस बे बनाया है उससे तो कम से कम कुछ दूरी और समय बचरा है हम लोगों का मिलने का इसलिए लगातार हम लोग आपके बीच में आते रहेंगे और इसी बस्वास और भरोसे के साथ के जिस तरीके से आपने हमारी इस चुनाओं में मदद की दी हमेशा आने वाले समय में हम लोगों की समाजवाद यांदरों को मजबूत कर देना यही केलास यादव जी को सबसे बड़ी स्टार जली होगी इनी सब्दों के साथ आप सब का बहुत-बहुत धनवाद बच्चों का बहुत-धनवाद जो बहुत धेर तक स्कूल कालिज में बने रहे बहुत बहुत बढ़ाई आपको एक एतिहासिक कारकम के लिए मैं इस बेटी को बढ़ाई देता हूँ मैं इस बेटी गुन्जन कुमारी को बढ़ाई देता हूँ जो अभी हाल में ही 19,000 फीट पर जो पीक है उस पर चड़कर के आई है मैं इनको गरीब परिवार से निकल करके इस जो इतनी उचाई चड़ी है मुझे बढ़ाई देता हूँ मुझे शुकाम नहीं देता हूँ कि आने वाले समय में जितनी भी उचाई की चोटिया है सब को ये चड़ लें सब को पार्क लें बहुत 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 बढ़ाई लें और इस उमर के बच्चे शायद उस उचाई पे जाने की सोच भी नहीं सकते है इनकी उमर अभी 16 साल हुई है और 19,000 फीड की पार्णियां उस चोटी तक पहुँचे है मैं इनको बहुत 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 बढ़ाई और बहुत बढ़ाई उक्नादे टाम झाल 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 झाल